तो आज मैं आपके साथ मार्केट में मिलने वाला एकदम टेस्टी सा मसाला दूध घर पर कैसे बनाया उसकी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमें एक कढ़ाई लेनी है, जिसके अंदर कि हमें हल्का सा पानी डालना है और अब हम इसके अंदर दूध डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर जितना दूध लिया है और ये फुल क्रीम मिल्क है और आपको भी फुल क्रीम मिल्क का ही इस्तेमाल करना है। तो अभी मैंने सारा दूध इसके अंदर डाल दिया है। अब हमें दूध को हल्का सा गर्म होने देना है। जैसे ही दूध हल्का सा गर्म हो जाएगा, वैसे ही किसी चम्मच की हेल्प से हम इसको हल्का सा चला कर लेंगे। अभी हमें दूध को एक मिनट के लिए भी नहीं छोड़ना। अभी मैंने गैस की फ्लेम को लो पर रखा है और लो फ्लेम पे ही हम इसको चलाते रहेंगे। तो अभी मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, जिसके अंदर के हम डालेंगे पंद्रह काजू, पंद्रह बादाम और यहाँ पर मैंने पंद्रह ही पिस्ता लिए हैं। तो अभी हमें इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा भून कर लेना है। जब तक इनका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो अभी इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। तो अभी मैं इसको एक प्लेट के अंदर निकाल कर लूँगी जब तक कि ये ठंडा नहीं हो जाता तब तक। तो फ्रेंड्स, अभी ड्राई फ्रूट्स ठंडे हो चुके हैं तो अभी हम इसको एक मिक्सी के जार के अंदर डालेंगे। अभी हमें इसके अंदर डालना है इलायची पाउडर। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच जितना इलायची पाउडर लिया है। तो अब हम इसके अंदर हल्का सा जायफल डालेंगे और इसको एक बार चला कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मैंने इसको एक बार चला कर ले लिया है और ना ही ये ज़्यादा बारीक है और ना ही ज़्यादा दरदरा। तो हमें इसी तरह का ये जो मिक्सचर है वो चाहिए। तो अभी हम इसको साइड में रखेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो दूध हल्का सा गाढ़ा हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, इसके अंदर से दो चम्मच जितना दूध एक कटोरी के अंदर निकाल कर लेना है और इसके अंदर हमें दो चुटकी जितनी हल्दी ऐड करनी है। हल्दी ऐड करने से दूध को बहुत अच्छा सा कलर आएगा। आप चाहो तो यहाँ पे फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो अभी हम हल्दी वाला दूध इसके अंदर डाल देंगे और उसको थोड़ा सा चला कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हो हल्दी वाला दूध अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चीनी ली है, एक कटोरी को थोड़ी सी कम ही है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हो। अब हम इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे जो कि हमने मिक्सी के अंदर बारीक कर कर लिए थे। एक बार हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर कर लेंगे, यानी कि चला कर लेंगे। तो अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे चिरौंजी। चिरौंजी डालने के बाद में अभी हम इसको फिर से दो से तीन मिनट के लिए पका कर लेंगे। और लीजिए, हमारा मसाला दूध बनकर रेडी है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले ऐसे ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।